इस वीडियो में हम बात करेंगे centre of gravity के बारे में, जो इंजीनियरिंग साइंस का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। इसमें हम सीखेंगे कि गुरुत्व बल, गुरुत्व केंद्र को कैसे पहचानते हैं और centroid क्या होता है। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को दबा लें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। सबसे पहले हम बात करते हैं गुरुत्व के बारे में और गुरुत्वाकर्षण जो बल होता है उसके बारे में। जिस बल द्वारा पृथ्वी वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करती है उसे गुरुत्व बल कहते हैं। जैसे यदि एक गेंद को हम ऊपर की ओर फेंकते हैं और वह एक स्थान पर रुकने के बाद नीचे की तरफ आने लगती है, तो ऐसा पृथ्वी के जो गुरुत्वाकर्षण बल है, gravitational force है, उसके कारण ही संभव हो पाता है। centre of gravity, गुरुत्व केंद्र क्या होता है? प्रत्येक वस्तु का भार एक ऐसे बिंदु पर केंद्रित होता है जिससे वस्तु संतुलित अवस्था में रहती है, बैलेंस बना रहता है वस्तु का। जैसे हम उसको हैंग करते हैं या किसी सरफेस पर रखते हैं तो वस्तु का वह बिंदु जिस पर वस्तु का सारा भार केंद्रित रहता है वह गुरुत्व बिंदु कहलाता है। क्योंकि वस्तु हर एक छोटे छोटे कणों से बनी हुई है और हर कण का कुछ ना कुछ द्रव्यमान होता है और वस्तु का जो प्रत्येक कण होता है वह पृथ्वी के केंद्र की ओर आकर्षित होता है। जैसा कि मैंने आपको थंबनेल में दिखाया है, वस्तु के सभी कणों पर जो बल लग रहा है वही वस्तु का भार होता है, उसका जोड़ जो सारे बलों का। और ये फ्लैट ऑब्जेक्ट के लिए जो centre of gravity होता है उसको centroid कहते हैं, जो टू डायमेंशनल ऑब्जेक्ट होते हैं, जो ज्योमेट्रिकल पैरामीटर के ऊपर है। और जो सॉलिड वस्तुएं होती हैं उनमें ये जो पॉइंट है centre of gravity होता है, क्योंकि उनमें सॉलिड वस्तुओं में कुछ ना कुछ भार होता है और वो पृथ्वी के केंद्र की ओर आकर्षित होता है, तो इसलिए उसमें centre of gravity कहा जाता है उस पॉइंट को। आगे acceleration due to gravity, जो गुरुत्वीय त्वरण क्या होता है। जैसे कोई वस्तु गिरती है तो वस्तु में gravity के कारण जो एक्सेलरेशन पैदा होता है उसे गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं। जैसे पृथ्वी की ओर कोई वस्तु आती है बहुत तेज़ी से, तो वो जो एक्सेलरेशन है उसको गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं। इसे जी से दर्शाते हैं। जी का मान CGS system में सेंटीमीटर ग्राम सेकंड सिस्टम में 981 सेंटीमीटर प्रति वर्ग सेकंड और MKS system में 9.81 मीटर सेकंड स्क्वायर और फुट पाउंड सेकंड सिस्टम जो FPS system होता है उसमें ये 32 फीट प्रति वर्ग सेकंड होता है। किसी भी वस्तु की centre of gravity पता करने के लिए सबसे पहले हमें उसके केंद्र का पता करना पड़ेगा जहाँ पे उसका सारा भार केंद्रित होता है। और ठोस वस्तुओं में इसका जो केंद्र होता है वो अलग होता है और जो प्लेन फिगर्स होती हैं उनमें इसको centroid बोला जाता है। तो प्लेन फिगर होती हैं जो टू डायमेंशनल टू डायमेंशनल ऑब्जेक्ट होते हैं जो चपटी सतहें जिसमें जिसका भार नेग्लिजिबल माना जाता है वो प्लेन फिगर होती हैं, जैसे वर्ग, आयत, तो स्क्वायर, वर्ग, रेक्टेंगल, आयत, सर्कल, वृत्त और चतुर्भुज। इसमें चतुर्भुज में जैसे हम पैरेललोग्राम का एक क्वाड्रेंगल होती हैं, जो क्वाड्रेंगल में हम पैरेललोग्राम का एक एग्जाम्पल लेंगे। तो सबसे पहले हम वर्ग के बारे में देखते हैं। जैसे वर्ग है, इसकी A B C D side है और जो हर साइड है वो बराबर है। यहाँ पे मान लो इसको हम मान लेते हैं S और इसके डायगोनल को मिलाते हैं, ए को सी से, बी को डी से। इस प्रकार जो हमें ये पॉइंट प्राप्त हुआ है ये इसका centroid है। और ये जो यहाँ से अगर जो यहाँ से हाइट इसकी मापेंगे इस पॉइंट की, तो ये S/2 होगी। जितनी ये साइड है, मान लो ये 50 mm की साइड है, उसका आधा होगी ये S/2। इसी प्रकार हम रेक्टेंगल के संदर्भ में देखेंगे, जैसे A B C D ये साइड होगी, ये इसकी साइड होगी। अब ए बी के पैरेलल ये सी डी, ये दोनों बराबर हैं और ये दोनों बराबर हैं। अब हम इसके डायगोनल को मिला लेते हैं, ये डायगोनल, तो जो ये साइड होगी, मान लो ये साइड है x और यहाँ पे इसका centroid आया है C, तो इसको जब हम इसकी हाइट यहाँ से मापेंगे तो ये x/2 होगी। यहाँ से इस हाइट का जो ये लेंथ और ये ब्रेथ है, ब्रेथ के बिल्कुल हाफ में जितनी ये साइड होगी उसका हाफ पे centroid होगा। ऐसे ही तीसरे में सर्कल के बारे में, जैसे सर्कल है तो सर्कल का जो सेंटर पॉइंट होता है सी, वही उसका centroid होता है। अब आगे पैरेललोग्राम के उसमें समांतर चतुर्भुज के उसमें A B C D, A B के समांतर ये सी डी है और बी सी के समानांतर ये ए डी है। इसमें भी ऐसे ही हम इसको मिला लेंगे, यहाँ पे जो पॉइंट आया है ये इसका centroid है, और इसके भी जो हाइट हम मापेंगे इससे पैरेललोग्राम की जो हाइट होगी यहाँ से, मान लो यहाँ से हमने इस बिंदु से इसकी हाइट निकाली है h, तो उस h का हाफ इसका उस हाइट का जो इसकी आधार की जो लाइन है AB, वहाँ से जो इसके समानांतर लाइन के किसी भी पॉइंट तक जो हाइट है उस हाइट का आधा इसका centroid होगा। प्लेन फिगर में ही आगे हम देख लेते हैं पांचवा ऑब्जेक्ट त्रिभुज के बारे में, ट्रायंगल। अब ये त्रिभुज की तीन भुजाएं हैं, ये ऐसी A B B C और सी ए ये है। और अब हम इनके क्या करेंगे, इनके जो एंगल हैं उनका समद्विभाजक करेंगे। ए का समद्विभाजक किया हमने, ये सामने वाले लाइन पे ए एल आ गई, बी का एंगल का समद्विभाजक किया तो ये सामने वाले पे एम, और सी का समद्विभाजक किया ऐसे ही सी एंगल का एन। तो इस प्रकार जो हमें पॉइंट प्राप्त होगा ये वाला, ये सी पॉइंट है, और ये बेस से कितनी दूरी पर है ये, मान लो ये इसकी हाइट है पूरी, ये इसकी हाइट है, तो ये इसके हाइट के तीसरे हिस्से के बराबर होती है h/3। तो इस प्रकार हम ट्रायंगल में centroid पता कर सकते हैं। में सेमी सर्कल में सेमी सर्कल का centroid पता करते हैं, अर्धवृत्त। अब अर्धवृत्त कैसा होता है, ये कुछ ऐसा होता है अर्धवृत्त। अब इसका अर्धवृत्त का जो सेंटर होता है यहाँ से कुछ इस हाइट पे आता है सेंटर से, और ये जो दूरी होती है ये 2d/3 पाई, ये दूरी होती है जो 2d/3 पाई होती है, क्योंकि जो सर्कल का सेंटर होता है हमारा, जैसे ये डायमीटर है हमारे पास, ये इसका डायमीटर है, व्यास इसका व्यास होता है, और ये जो इसके हाफ में डायमीटर के 2 होती है। और अगर हम इस सर्कल को ही आधा कर देंगे, नीचे वाला ख़त्म कर देंगे, तो ये यहाँ से इसका सेंटर यहाँ पे चला जाए कुछ, और वो जो दूरी होती है वो यहाँ दिखाई 2d/3 पाई। तो इस प्रकार हम इनके प्लेन जो फिगर्स होती हैं उनके centroid निकाल सकते हैं। अब हम बात करते हैं सॉलिड ऑब्जेक्ट के बारे में, ठोस वस्तुओं के बारे में। तो ठोस वस्तुओं में हम किस किस को काउंट करते हैं, तो सबसे पहले उसमें सिलेंडर आता है, सिलेंडर जिसको बेलन कहते हैं, बेलनाकार वस्तुएं होती हैं जो। दूसरे नंबर पे कोन, शंकु, और तीसरे नंबर पे गोला, स्फेयर, और चौथे नंबर पे हेमिस्फेयर, अर्धगोला। तो ये मेन चार वस्तुओं को हम सॉलिड में काउंट करते हैं। तो सबसे पहले हम बेलन के बारे में देख लेते हैं, और इनमें जो सॉलिड ऑब्जेक्ट होते हैं इनमें जो हम उसको centre of gravity बोलते हैं। जैसे प्लेन फिगर में हम उसको centroid बोलते थे और इसमें centre of gravity बोलते हैं, क्योंकि इनमें ठोस वस्तु में कुछ ना कुछ बाहर होता है और भार जिस पॉइंट पर उस वस्तु में जिस पॉइंट पर केंद्रित होता है उसे मतलब centre of gravity बोलते हैं। तो सबसे पहले हम एक बेलनाकार वस्तु का डायग्राम बनाएंगे हम। ये इसमें ये सेंटर है जो एक्सिस है इसका, और ये यहाँ से ये हाइट है इसकी, ये इसका डायमीटर है, व्यास। अब जो इसका जो जिस हाइट के अनुसार ये बिल्कुल इसके सेंटर में होता है, यहाँ पे centre of gravity इसकी, और ये होती है h/2, height बटे दो, हाइट को भाग कर लेंगे हम ऊंचाई को 2 से, ये आएगी। उसके बाद शंकु, शंकु के बारे में हम देख लेते हैं। जैसे शंकु कोन ऐसे होता है, ये इसका एक्सिस है। तो जो इसमें शंकु में जैसे इसकी हाइट है, अब इसका जो वॉल्यूम होता है, वॉल्यूम का जो चौथा हिस्सा यहाँ पे बैठता है, जैसे ये यहाँ पे बैठा है तो h/4 पे इसका जो centre of gravity पॉइंट होगा वो यहाँ पे होगा, जो हाइट के चौथे हिस्से h/4 आएगा। मान लो हाइट इसकी 100 है तो 100/4 25 mm, मतलब यहाँ से जो इसका आधार है, आधार के पॉइंट से 25 mm ऊपर इसका centre of gravity पॉइंट आएगा। अब हम स्फेयर के बारे में बात करते हैं। अब स्फेयर में ये centre of gravity जो इसके एक्सिस मिलते हैं, यहाँ पे centre of gravity बिल्कुल सेंटर में होगा। इसमें जो भी इसका जैसे डायमीटर है, डायमीटर के बिल्कुल हाफ में होगा इसका centre of gravity पॉइंट। अब हेमिस्फेयर के बारे में बात करते हैं। तो हेमिस्फेयर में जो इसका ये डायमीटर है और ये इसका सेंटर पॉइंट है, सेंटर पॉइंट से थोड़ा सा ऊपर ये जो पॉइंट 3/8 r, 3/8 r radius multiply 3/8, यहाँ इसका ये जो सेंटर centre of gravity point होगा ये यहाँ पर होगा। तो इस प्रकार हम प्लेन फिगर्स जो हमारी टू डायमेंशनल ऑब्जेक्ट होते हैं उनके बारे में, और जो सॉलिड है, सॉलिड वस्तुएं होती हैं जो जैसे सिलेंडर, कोन, स्फेयर और हेमिस्फेयर, इनके जो centre of gravity पॉइंट हैं और प्लेन फिगर के जो centroid हैं, इस प्रकार हम पता कर सकते हैं। और इसी आधार पर भी हम इसके जो भी न्यूमेरिकल आते हैं, जो भी इसके क्वेश्चन आते हैं, वो आगे के वीडियो में हम वो सोल्व करेंगे।
इस चैनल पर आपको इंजीनियरिंग की लगभग सभी ब्रांचों के सिलेबस से संबंधित वीडियो मिलेंगे और कॉम्पिटिटिव एग्जाम से संबंधित वीडियो भी मिलेंगे, इसलिए चैनल के साथ बने रहें। Thank you, धन्यवाद।